हेलो दोस्तों, नमस्ते। आप लोग कैसे हैं? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। ये मैं पार्ट थ्री डाल रही हूँ आगे का वीडियो, और पिछली वीडियो आप लोग देख सके होंगे। हम यहाँ पे नहीं थे, बाहर चले गए थे, इसलिए नहीं आगे का वीडियो डाल पाए थे। अब डाल रहे हैं। ये हम लोग अब वापस लौट रहे हैं आपको दिखाते हुए पूरा उबड़ खाबड़, पूरा उबड़ खाबड़ रास्ता है। आप लोग बने रहिए पूरी वीडियो में और बहुत ही इंजॉय कीजिए, और बहुत ही आगे मज़ा आने वाला है। बहुत ही अच्छी चीज़ दिखाने वाले हैं, आप लोग देखते रहिए। ये रास्ता कितना एकदम उबड़ खाबड़ है, पूरी गिट्टी भरी हुई। अगर ज़रा भी चूक जाओ तो भड़ाम से गिरो, हाथ पैर भी टूट जाए, इसलिए बहुत बच बच के चलना रहता है। उसमें सबसे ज़्यादा एज मेरी ही है, और सब तो बच्चे हैं, क्योंकि मेरे घुटने में भी दर्द रहता है। लेकिन फिर भी हम हिम्मत साधे थे, बहुत ऊंची ऊंची पढ़ा पहाड़ी पे चढ़ गए, दर्द नहीं हुआ, आप लोगों का आशीर्वाद था। ये देखिए यहाँ से अब दिखा रहे हैं आपको रास्ता, ये कितनी बड़ी खाई है, अगल बगल इतनी बड़ी बड़ी खाइयाँ हैं कि ज़रा सा चूको वह नीचे। ये देखिए अभी चल ही रहे हैं यहाँ से। ये पत्थर रख रख के रास्ता बनाए हैं। ये देखिए इसमें भी देख के चलना पड़ता है, कोई भी पत्थर हिल भी रहा है। ये देखिए सब लोग इसी पे चल रहे हैं आराम से। नीचे ऊपर कहीं पैर पड़ गया तो तुरंत बिस्कुट ले जाएगा, इसलिए देख देख के बहुत <laughs> चलना पड़ता है। ये देखिए सब लोग चल रहे हैं, बच्चे आगे आगे दौड़ भी रहे हैं। हम तो दौड़ नहीं सकते हैं लेकिन चल रहे हैं। वो आगे मेरे हस्बैंड भी चल रहे हैं, जो मेरा ड्राइवर है वो भी चल रहा है लकी। ये लोग जल्दी जल्दी चल रहे हैं, हम तो आराम से चल रहे हैं। अभी वापस हम लोग मंदिर की तरफ आ गए हैं, क्योंकि यहाँ पर मंदिर है। हम पीछे बिटिया के साथ हैं, वीडियो भी शूट कर रहे हैं, क्योंकि बिटिया एकदम थक गई है। अब यहाँ पे बैठ के थोड़ा उसको रेस्ट करवाएंगे। ये देखो ये लोग भी अभी आ रहे हैं, ये लोग सब लोग मंदिर के पास पहुँच गए हैं। इतनी चढ़ाई पे मंदिर है। यहीं से वाप पिछली वीडियो में देखा होगा, यहीं से उतर के गए थे नीचे। अब हम लोग वापस चल रहे हैं घर की तरफ। ये देखिए ये मंदिर का प्रांगण है, पूरा मंदिर है। यहाँ पे थोड़ा पानी पीते हैं क्योंकि गला सूखने लगा है। हम लोग पानी बोतल भी नहीं लिए थे, जो लिए थे वो रास्ते में ख़त्म हो गया था, इसलिए यहाँ पे पानी लेंगे थोड़ा सा पीने के लिए। यहाँ पे नल लगा है और इसी नल से उसी बोतल में भर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे दुकान वगैरह नहीं है, बोतल नहीं मिल रही है कहीं भी पानी की, इसलिए उसी बोतल में भरना पड़ेगा। यहाँ सिर्फ नल लगा है, हैंड पाइप। बंदर भी बहुत हैं, डर भी लग रहा है मोबाइल में छीन के लेके भाग चले जाएं, इसलिए देख देख चलना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा बंदर हैं।
हम तो यहाँ पे बैठ गए हैं, आराम से बच्चे गए हैं पानी भरने, पानी भर के लाएँगे, तब आगे की वीडियो आपको दिखाते हैं। फिर अब हम लोग यहाँ नीचे उतर आए हैं, गाड़ी भी ले लिए हैं, अब हम लोग गाड़ी बस अपनी गाड़ी से चल रहे हैं। बस आप लोग वीडियो में बने रहिए। ये यहाँ देख करके यहाँ मेरे हस्बैंड देखिए झूला झूल रहे हैं। यहाँ पे बड़ टाइप का कोई पेड़ है, बहुत मोटी मोटी बड़ है। सब लोग झूला भी झूल रहे हैं, देख रहे हैं। अभी हम अपने गाड़ी से चल रहे हैं, आपको दिखाते रहते हैं। एकदम बहुत घनघोर दोनों तरफ़ से जंगल है, बीच में बहुत उबड़ खाबड़ रास्ता है, देख देख के चलना पड़ता है, क्योंकि जगह जगह पे जो है कटा फटा रास्ता है। अब यहाँ पे आए हैं हम लोग, चाय पियेंगे, हम तो लिट्टी चोखा खाएँगे और सब लोग चाय पियेंगे, जिसको लिट्टी चोखा नहीं खाना होगा, क्योंकि संडे है। हमारे हस्बैंड तो अवॉइड करते हैं कि लिट्टी चोखा हम नहीं खाएँगे, हम तो खैर खा लेंगे, क्योंकि समोसा वगैरह से बहुत अच्छा रहता है लिट्टी चोखा। अभी हम लोग खा लिए हैं, अब यहाँ हम लोग फिर निकल लिए हैं घर के लिए। अब ये रास्ते में सब जंगल ही जंगल है दोनों तरफ, तो जंगल के बीच में रेस्टोरेंट बना था। लोकेशन तो बहुत अच्छा है। यहाँ देखिए सरसों के पेड़ लगे हैं, सरसों अभी कटे नहीं हैं, एकदम अच्छे से फूल इसमें खिलाए हैं, अरहर है। ये देखिए सरसों का पेड़, खेत कितना अच्छा लग रहा है। इस समय चारों तरफ एकदम हरियाली फिर हो गई है। जंगल की हरियाली वैसे भी इधर बहुत ज़्यादा है, और इधर पेड़ पौधे भी बहुत ज़्यादा लोग साग सब्जी वगैरह लगाए हैं, रूंधे हैं, क्योंकि इस समय जो है बहेला सांड बहुत आते रहते हैं, इसलिए सब जगह रूंध रूंध के लगाए हैं। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अब हम लोग चल रहे हैं। ये देखिए बकची जिसे कहते हैं, ये मार्केट में बेचते हैं, वैसे ये जंगली फूल है, सड़क के किनारे बहुत लगे रहते हैं। ये बकची का पेड़ है, ये देखिए कितना अच्छा है, पीला पीला फूल, इसे सफ़ेद फूल भी आते हैं, किसी में पीले फूल आते हैं। ये देखिए ये बकची का है। यहाँ पे चारों तरफ गेहूँ वगैरह बो गई है, गेहूँ की बुआई हो गई है। देखिए ये सब गेहूँ छोटे छोटे जमे हुए हैं, क्योंकि हम लोगों के इधर गेहूँ की बुआई इधर ही होती है। यहाँ पे रोड पे डामर डाल रहे हैं, जाम लगाए हैं, इसलिए हम लोग रुक गए हैं। देखिए बच्चियाँ सब किनारे किनारे निकल रही हैं, जब रास्ता खाली हो तो हम लोग आगे बढ़ें।
तब तक हमने कहा इधर जो पेड़ पौधे के वीडियो ही बना लेते हैं। चारों तरफ़ एकदम हरियाली है, जंगल। अब गाड़ी हट गई है, हम लोग आगे की तरफ़ निकल रहे हैं। घर की तरफ़ चल रहे हैं, बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये भिंग, भिनगा का जंगल है। ये देखिए, पूरा यहाँ भिनगा शुरू करिए, सोनपथरी तक सब जंगल ही जंगल ही चारों तरफ़। आप लोग जब कभी भी आइए तो ज़रूर एक बार घूम जाइए, बहुत अच्छा लगेगा। यहीं पर एक भभूतिनाथ का मंदिर है, अंदर जा कर के वहाँ नहीं गए हैं हम इस बार। जब जाएँगे फिर वीडियो डालेंगे। ये देखिए हम रोड पे अब आ गए हैं। ये भिनगा पहुँचने वाले हैं। थोड़ी दूर रह गया है। आप लोग बने रहे वीडियो में, अब घर पहुँचने वाले हैं। थोड़ा वेट कर रहे हैं, उन लोग आ जाएँ, बस फिर चल देंगे। अब फिर हम लोग चल दिए हैं। एकदम हरियाली ही हरियाली है चारों तरफ़। बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये देखिए, सब पूरा चारों तरफ़ हरा भरा। एक तो बरसात के बाद में जंगल का नज़ारा और भी अच्छा हो जाता है। अभी हम लोग बाहर निकलने वाले हैं। ये देखिए हम निकल आए हैं, घर पे पहुँचने वाले हैं। आप लोग ज़रूर देख के वीडियो बताइएगा कि ये वीडियो कैसी लगी आपको। ये मार्केट है, मार्केट आपको दिखा रहे हैं। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो वॉच करिएगा और शेयर करिएगा और ये ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करना ना भूलिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए, क्योंकि आप लोग जब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करेंगे आप लोग तभी मेरी वीडियो और लाइक ज़्यादा से ज़्यादा करिएगा, क्योंकि वॉच टाइम मेरा बहुत कम है। आप लोग जब साथ देंगे तभी बढ़ पाएगा। इसलिए आप लोगों से हाथ जोड़ के प्रार्थना है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करिए और कमेंट करिए और बताइए कि वीडियो कैसी बनी है। अगर ये वीडियो पसंद आई हो और ना भी पसंद आए हो तो ज़रूर लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। नमस्ते, राधे राधे।